प्रधानमंत्री freesilaimachineyojna के तहत कैसे मिलेगी आपको फ्री में सिलाई मशीन, आवेदन कैसे करना होगा, कौन कौन सी महिलाएँ आवेदन कर सकती हैं, आवेदिका की आयु उम्र कितनी होनी चाहिए, पढ़ा लिखा कितना होना चाहिए या फिर क्या चीज़ें होनी चाहिए, योग्यता, सारा कुछ डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। दो से तीन तरीके आपको बताएंगे फ्री सिलाई मशीन लेने के। पहला जिसमें है प्रधानमंत्री freesilaimachineyojna। आइए वीडियो में जानकारी देते हैं आपको, पूरी डिटेल देखिएगा। चैनल पर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब करने और लाइक और शेयर करना ना भूलें। आइए देखते हैं फ्री सिलाई मशीन लेने के लिए आपको हम बता देना चाहेंगे कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस योजना की शुरुआत आज से कई साल पहले ही कर दी थी। मतलब ये योजना जो है प्रधानमंत्री की कई सालों से चल रही है, चार पाँच सालों से लगभग चल ही रही है। साथ ही साथ हम आपको अब बताएंगे कि बीस से, देखिए पहली बात तो महिला, जो भी महिला आवेदन करेगी फ्री सिलाई मशीन के लिए उसकी उम्र बीस वर्ष से चालीस वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। और ऑनलाइन इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। अब आपको सबसे पहले हम बता देते हैं कि किन किन राज्यों में प्रधानमंत्री freesilaimachineyojna चल रही है। और ये भी जान लीजिए कि देश की गरीब और श्रमिक महिलाएं भी इसका लाभ ले सकती हैं, ग्रामीण महिलाएं ले सकती हैं, समूह की महिलाएं ले सकती हैं, शहरी महिलाएं भी ले सकती हैं जो गरीबी रेखा में आती हों, ठीक है। योजना के तहत गरीब महिलाओं को सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा मुफ्त सिलाई मशीन दी जाएगी। इसके माध्यम से महिलाएं घर पर ही अच्छी कमाई करके अपने परिवार के खर्चे में सहायता प्रदान कर सकती हैं। साथ ही उन्हें किसी अन्य पर निर्भर नहीं होना पड़ेगा। यह फ्री में सिलाई मशीन पूरे देश में शुरू की जा रही है, लेकिन सिलाई मशीन सहायता योजना अभी केवल महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश राज्यों में चल रही है। प्रधानमंत्री freesilaimachineyojna कैसे प्राप्त करें और खुद का रोजगार कैसे शुरू होगा, पूरा बताएंगे आपको डिटेल। पहली बात तो इसके लाभ जान लीजिए। देश की ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्र की आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं को इस योजना के अंतर्गत शामिल किया जाएगा। देश की गरीब महिलाओं को इस योजना के जरिए रोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे। इस फ्री सिलाई मशीन का लाभ देश की श्रमिक महिलाओं को भी दिया जाएगा, यानी कि जो श्रमिक के रूप में काम कर रही हैं वो भी महिलाएं इसका लाभ ले सकती है। इस योजना के अंतर्गत देश की सभी श्रमिक महिलाओं को सरकार द्वारा निःशुल्क सिलाई मशीन दी जाएगी। फ्री सिलाई मशीन प्राप्त करके देश की महिलाएं घर बैठे लोगों के कपड़े सिल कर अच्छी आमदनी अर्जित कर सकती हैं। इस फ्री सिलाई मशीन के जरिए देश की महिलाओं को रोजगार के लिए प्रेरित करना और महिलाओं को सशक्त आत्मनिर्भर बनाना और सशक्त बनाना। प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा हर राज्य में पचास हजार से अधिक महिलाओं को फ्री सिलाई मशीन प्रदान की जाएगी, ठीक है।
और मतलब हर राज्य में पचास हज़ार से अधिक महिलाओं को दिया जाएगा लाभ। आवेदन करने वाली महिला, आवेदक महिला भारत की नागरिक होनी चाहिए। आवेदनकर्ता की आयु 20 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। महिला आवेदक के पति की वार्षिक आय बारह हज़ार से कम नहीं होनी चाहिए, सॉरी बारह हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। देश की केवल आर्थिक रूप से कमज़ोर महिलाएं ही इस योजना के तहत पात्र होती हैं। इस योजना में विधवा, विकलांग और यानी कि विधवा महिला भी और विकलांग महिला भी शामिल किया जाएगा और लाभ उठाया जा सकता है महिलाओं द्वारा। अब जान लीजिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। आवेदिका का आधार कार्ड लगेगा, आयु प्रमाण पत्र 20 से 40 वर्ष आयु होनी चाहिए जिसमें, और पहचान प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, सामुदायिक प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, तहसील द्वारा प्राप्त आय प्रमाण पत्र बारह बारह हज़ार से प्रतिवर्ष तक की आय उसमें दिखाइएगा, ठीक है। जो भी बनवाने जाएंगे आय प्रमाण पत्र उसमें इतनी आय होनी चाहिए। यदि कोई महिला विधवा है तो उसका निराश्रित विधवा प्रमाण पत्र, यदि कोई विकलांग है तो उसका विकलांग चिकित्सा प्रमाण पत्र होना चाहिए। अब आपको बता देना चाहेंगे कि कैसे आपको कहाँ से ऑनलाइन आवेदन करना है। तो प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना के तहत आप जा कर के ऑनलाइन आवेदन आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ
तो इसके लिए आपको आवेदन करना होगा ऑनलाइन, ठीक है। ऑनलाइन आपको आवेदन करना होगा प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना के तहत आप जा कर के ऑनलाइन आवेदन आसानी से करवा सकती हैं। तो जन सेवा केंद्र से करवा लीजिएगा और योजना का नाम मैंने आपको बता ही दिया है। इससे आप आसानी से फ्री सिलाई मशीन पा सकते हैं। जैसे आप आज आप आज ना आपने आवेदन किया तो थोड़ा सा समय आपको देना पड़ेगा, आपका चयन होगा, उसके बाद आपको बुलाया जाएगा, तब आपको फ्री सिलाई मशीन उपलब्ध कराई जाएगी, ठीक है। तो पहला तो तरीका यही हुआ प्रधानमंत्री फ्री सिलाई मशीन योजना के तहत सी सिलाई मशीन को फ्री में लेना, ठीक है। और दूसरा जो तरीका है वो है प्रधानमंत्री विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना के तहत फ्री में सिलाई मशीन लेना, ठीक है। जब आप विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना के तहत फ्री में सिलाई मशीन लेंगी, आवेदन करेंगी, तो उसमें क्या होता है, जैसे विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना के तहत जब आप आवेदन करने जाएंगी तो उसमें आवेदन, जैसे आज आपने आवेदन किया, उसके एक डेढ़ महीने बाद आपके पास कॉल आएगी ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। जैसे कि आपका अगर चयन हुआ होगा तो आपको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। सॉरी, पहले इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद दो चार दिन के या एक हफ्ते के बाद ट्रेनिंग होगी, ट्रेनिंग आपको दी जाएगी।
तो जब ट्रेनिंग मिल जाएगा ना, जैसे कि इसमें लगभग पहले पाँच दिनों की ट्रेनिंग होती थी, लेकिन अब दस दिन की ट्रेनिंग होती है। सिलाई मशीन की आपको दस दिन की ट्रेनिंग दी जाएगी विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना के तहत, ठीक है। दस दिन की ट्रेनिंग के बाद आपको लास्ट दिन, लास्ट डे जो होगा दसवां दिन, उस दिन सर्टिफिकेट दिया जाएगा और उसके साथ आपको फ्री में सिलाई मशीन दी जाएगी और उसके साथ साथ पंद्रह सौ रुपये भी आपको दिए जाएंगे। वो भी नकद नहीं मिलते हैं, वो आपके बैंक खाते में आ जाएंगे एक हफ्ते के अंदर अंदर, ठीक है, जब आप ट्रेनिंग ले लेंगी तो।
तो यही थे दो बहुत ही अच्छी फ्री में सिलाई मशीन लेने के उपाय और इस तरीके से आप फ्री में सिलाई मशीन ले सकती हैं और इन दोनों योजनाओं के तहत आवेदन करके लाभ ले सकती हैं। तो कमेंट करके बताइएगा जिन लोगों ने लाभ ले लिया है और जिन लोगों ने नहीं लिया है वो लाभ लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं।